हेलो दोस्तों and welcome back to another video. And आज की इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूं कीप कंटेनर्स की स्क्रिप्ट के बारे में। इस स्क्रिप्ट के अंदर आप अपने खुद के कंटेनर server के अंदर लगा सकते हो, उसके अंदर आइटम स्टोर कर सकते हो, एज वेल एज आप उन कंटेनर्स को किसी और को भी बेच सकते हो। सो स्टार्ट करते हैं हम इस वीडियो पे। तो सबसे पहले आपको आ जाना है इस लिंक पे, गिटहब का लिंक है एंड ये आपको डिस्क्रिप्शन में एज ऑलवेज मिल जाएगा। एंड यहाँ से आपको इस स्क्रिप्ट को डाउनलोड कर देना है। डाउनलोड करने के बाद आपको इसको एक्सट्रैक्ट कर लेना है अपने QBCore वाले फोल्डर में। सो यहाँ पे मैंने इसको ओपन कर लिया है एंड यहाँ पे अब आके मैं इसको एक्सट्रैक्ट कर लेता हूँ इस फोल्डर में। सो यहाँ पे मैंने इसको ड्रैग एंड ड्रॉप। इसके बाद आपको थोड़ा सा इसको रीनेम कर लेना है, यहाँ से आपको मास्टर हटा देना है एंड बस। इसके बाद आपको आ जाना है यहाँ पे नीचे एंड यहाँ पे आपको सारा इसका इंस्टॉलेशन का इंस्ट्रक्शन मिल जाएगा। सो यहाँ पे हमने स्क्रिप्ट को एक्सट्रैक्ट कर लिया है एंड इसके बाद यहाँ पे कोई एसक्यूएल फाइल नहीं है, ये अपने आप डेटाबेस में अपने रिक्वायर्ड आइटम्स इसको जो जो चीज़ डालनी है ये खुद से डाल लेगा। इसके बाद हमें यहाँ पे इसकी थोड़ी कॉन्फिग में चेंजेस करने हैं, तो आपको आ जाना है कॉन्फिग लुआ वाली फाइल के अंदर एंड यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है फ्रेमवर्क एस क्यूबी। यहाँ पे इनपुट क्यूबी इनपुट होगा because ये QBCore का server है और ये स्क्रिप्ट आपके ESX के लिए भी वैलिड है। तो अगर आपको इसको ESX के अंदर चलाना है तो आपको बस यहाँ पे ESX कर लेना है एंड यहाँ पे आपका जो इनपुट वाली स्क्रिप्ट है आपको वो सिलेक्ट कर लेनी है। तो यहाँ पे आपको बस इतना ही करना है। एंड अगर आपको कुछ और चेंजेस करने हैं यहाँ पे, क्योंकि इस स्क्रिप्ट में ऐसा है कि आपको कंटेनर्स आप कहीं भी नहीं लगा सकते, आप आपके पास कुछ लिमिटेड जगह है, आपको वहीं वहीं लगाना है। अगर आपको इसके अलावा कहीं और लगाना है तो आपको यहाँ पे इसी कॉन्फिग लुआ वाली फाइल में अपने हिसाब से चेंजेस करने पड़ेंगे। उसके बाद अगर आप थोड़ा नीचे आ जाते हो तो यहाँ पे आ जाता है सुपर यूजर्स। अब सुपर यूजर्स के पास एक्सेस रहता है कंटेनर्स को हटाने का, ये आप किसी भी एक पर्सन को दे सकते हो एंड यहाँ पे आपको उसकी बस आईडी डालनी है, जो उसका कैरेक्टर आईडी है वो। उसके बाद नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पे एक बोल्ट कटर। अब यहाँ पे इन कंटेनर्स को कोई भी ओपन डायरेक्टली नहीं कर सकता, अगर वो ओनर नहीं है तो आपको पुलिस के पास जाना पड़ेगा एंड वहाँ से पुलिस के पास एक आइटम होगा बोल्ट कटर एंड इससे वो इस कंटेनर को ओपन कर सकते हैं। अगर आपकी चीज़ हटानी है तो आप यहाँ से सिंपली रिमूव कर सकते हो, जिससे कोई भी किसी भी कंटेनर को खोल पाएगा। सो, यहाँ पे बस इतना ही था इसी कॉन्फ़िग फाइल में। सो, यहाँ पे मैं इसको कर देता हूँ बंद एंड इसके बाद हम सबसे पहले इन्वेंट्री की जो आइटम्स है, जो इन्वेंट्री की इमेजेस हैं, इन सबको अपने इन्वेंट्री की स्क्रिप्ट में डाल लेते हैं। तो आपको जाना है रिसोर्सेज में क्यूबी एंड आपके पास जो भी इन्वेंट्री की स्क्रिप्ट है आपको उसके अंदर इसको डाल लेना है। तो यहाँ पे मैं आ जाता हूँ क्यूबी इन्वेंट्री पे, ये रही मेरी इन्वेंट्री एंड यहाँ पे एच टी एम एल में आ जाना है, इमेजेस में आके आपको सिंपली पेस्ट कर देना है। इसके बाद आपको आ जाना है QBCore में। QBCore में हमें इसलिए आना है because यहाँ पे जो जो आइटम्स है हमें उन सबको रजिस्टर करना है। सो यहाँ पे आ गया मैं QBCore में शेयर्ड एंड इसके बाद आइटम्स डॉट लुआ वाली फाइल में आपको सबसे एंड में आ जाना है उसके बाद कुछ स्पेसिंग देनी है एंड यहाँ पे आपको पेस्ट कर लेना है। यहाँ से मैं करता हूँ इसको कॉपी और यहाँ पे पेस्ट कर लेता हूँ एंड यहाँ पे हमारा सारा काम हो गया। इसको मैं कर लेता हूँ सेव और सबसे लास्ट में हमें इस स्क्रिप्ट को हमारे server CFG के अंदर डालना है, जिससे जब भी server रन हो ये स्क्रिप्ट अपने आप रन कर जाए। सो उसके लिए आपको क्या करना है, इसका नेम आपको करना है कॉपी और आपको आ जाना है अपनी server CFG के अंदर एंड यहाँ पे आपको सिंपली इसको पेस्ट कर लेना है ऐसे कुछ। यहाँ पे आपको लिखना है इंश्योर और स्क्रिप्ट का नेम एंड इसके बाद हम स्टार्ट करेंगे हमारा server और मैं आपसे मिलता हूँ अपने server के अंदर जाके। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले make sure to check out Zap hosting, जो है FiveM official hosting partner and इनके हेल्प से आप अपना FiveM server host कर सकते हो सिर्फ पाँच मिनट में। एंड चेकआउट के टाइम यूज़ करना मेरा प्रोमो कोड, जिससे आपको मिलेगा एक अच्छा खासा डिस्काउंट एंड ये सारी डिटेल्स आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में। अब बढ़ते हैं हम अपनी वीडियो में। सो, यहाँ पे मैं आ चुका हूँ अपने server के अंदर एंड यहाँ पे अब मेरे को मैप ओपन करना है। एंड यहाँ पे जब आप मैप ओपन करते हो तो आपको कुछ एक ऐसी जगह दिखती है, पोस्टल कंटेनर्स डिपो। आपको यहाँ पे टेलीपोर्ट कर लेना है एंड यहाँ पे आने के बाद आपको एक कुछ ऐसी जगह दिखेगी। सो, यहाँ पे जैसे आप आते हो आपको एक आइटम चाहिए जो कि कंटेनर, वो कंटेनर आप प्लेस कर पाओगे। सो, उसका जो नाम है वो आपको इन्हीं के गिटहब पेज पे मिल जाएगा। तो हम एक बार यहाँ पे इनके पेज पे आ जाते हैं एंड यहाँ पे इनके पेज पे आने के बाद अगर आप यहाँ पे स्क्रॉल करते हो सो आपको ये जो नेम दिख रहे हैं, आइटम नेम है, आप अगर इनको अपने इन्वेंट्री में लेते हो एंड इनको यूज़ करते हो तो वो कंटेनर प्लेस हो जाएंगे। सो यहाँ पे बहुत सारे टाइप के कंटेनर्स हैं, तो यहाँ पे मैं कोई भी एक सिलेक्ट कर लेता हूँ, फॉर एग्जाम्पल ये वाला। एंड यहाँ पे मैंने इसका नेम किया कॉपी। तो यहाँ पे मैंने अपने आप को गिव आइटम किया एंड यहाँ पे मेरे पास आइटम आ गया। सो, अब मैं इसको एक बार यूज़ कर लेता हूँ एंड यूज़ करने के बाद मेरे को पूछ रहा है पासवर्ड। सो यहाँ पे मैं पासवर्ड सेट कर लेता हूँ टू फाइव एट ज़ीरो और सबमिट। इसके बाद आप देख सकते हो ये कंटेनर मेरे को दिख रहा है एंड इसको मैं अगर स्क्रॉल करता हूँ तो यहाँ पे इसका कुछ ऐसे लोकेशन चेंज हो जाएगी एंड यहाँ पे आपको नीचे इसके सारे कंट्रोल्स दिख जाएंगे, आपको इसको कैसे प्लेस करना है। याद रखना अगर आप इसको एक बार प्लेस कर देते हो उसके बाद आप इसकी लोकेशन चेंज कर नहीं सकते, आपको सीधा इसको डिस्ट्रॉय करना पड़ेगा एंड डिस्ट्रॉय जिसके पास जो पावर होती है वो सिर्फ वही इसको कर सकता है, वो भी हम एक बार देख लेंगे। सो यहाँ पे मैं इसको यहीं पे प्लेस कर देता हूँ कुछ ऐसे और उसके बाद इसकी लोकेशन लॉक कर देता हूँ। तो आप एक बार यहाँ से देख सकते हो कि यहाँ पे कैसे प्लेस होगा एंड उसके बाद आपको सिर्फ एक बार एंटर प्रेस करना है।
सो यहाँ पे मेरा कंटेनर आ चुका है। एंड अगर आप इसको थर्ड आई से यहाँ पे देखते हो तो आपको यहाँ पे ऑप्शन आएंगे तीन, ट्रांसफर ओनरशिप, ओपन कंटेनर और चेंज पासवर्ड। ट्रांसफर ओनरशिप आप कर सकते हो बट इसको आप यहाँ से रिमूव नहीं कर सकते। वो जो हमने कुछ टाइम पहले हमारी कॉन्फ़िग फाइल देखी थी वहाँ पे अगर आप वो आईडी डालते हो तो सिर्फ वही ये काम कर सकता है। तो यहाँ पे मैं एक बारी ओपन कर लेता हूँ एंड यहाँ पे मैं डाल देता हूँ पासवर्ड और सबमिट। सो इसके बाद ये कंटेनर ओपन हो जाएगा। इसकी जो स्टोरेज है वो सारी आप इसकी स्क्रिप्ट के अंदर जाके आप चेंज कर सकते हो कि किस कंटेनर पर कितनी स्टोरेज आपको देनी है। इसके अलावा आप इसमें और चेंजेस भी कर सकते हो अपने हिसाब से, अगर आपको इसमें कोई और लोकेशन डालनी है या फिर आपको या फिर आपको इसको सिर्फ जॉब ओनली करना है, वो सब आप इसके स्क्रिप्ट में जाके अपने हिसाब से कर सकते हो। अब आ जाती है बारी इसके बोल्ट कटर को यूज़ करने की। अब बोल्ट कटर से क्या होगा, मैं इसको ओपन कर पाऊंगा अगर मेरे पास इसका एक्सेस ना हुआ तो भी, पर उसके लिए मेरे को चाहिए सबसे पहले पुलिस की जॉब। तो यहाँ पे मैं जॉब ले लेता हूँ, set job ID one police one. यहाँ पे मैंने ले लिया जॉब, अगर मैं आपको यहाँ से दिखाऊँ जॉब। एंड इसके बाद मेरे को चाहिए आइटम बोल्ट कटर। सो उसका जो आइटम नेम है वो आपको इसी की स्क्रिप्ट में दिख जाएगा, जो होगा ये कंटेनर बोल्ट कटर। तो इसको मैंने यहाँ से कर दिया है कॉपी और अब मैं आके इसको यहाँ पे कर देता हूँ पेस्ट। सो यहाँ पे आप देख सकते हो मेरी इन्वेंट्री में बोल्ट कटर आ गया है। एंड अब अगर मैं इसको थर्ड आई से यहाँ पे देखता हूँ सो यहाँ पे आ जाता है बोल्ट कटर का ऑप्शन। सो मैंने इसको यहाँ से क्लिक किया एंड यहाँ पे एक एनिमेशन होगी जो इसको ओपन करेगी एंड यहाँ से आप देख सकते हो ये वापस ओपन हो गया। एंड जैसे ही आप यहाँ पे बोल्ट कटर को यूज़ करते हो वो बोल्ट कटर आपकी इन्वेंट्री से रिमूव हो जाएगा। अगर आपको इस चीज़ को इनेबल या डिसेबल करना है तो आप इस स्क्रिप्ट की कॉन्फ़िग फाइल में से चेंजेस कर सकते हो। सो, अब आ जाती है लास्ट चीज़ की अगर आपको किसी को परमिशन देनी है इसको रिमूव करने की तो वो कैसे होगा। सो, उसके लिए आपके पास होनी चाहिए आईडी कि आपको किसको परमिशन देनी है। सो, यहाँ पे मैंने अपने लिए एक आईडी कार्ड स्पॉन किया है एंड यहाँ पे अगर मैं इसको यूज़ करता हूँ तो आप यहाँ पे मेरी सिविलियन आईडी देख सकते हो। तो इसको आपको कर लेना एक बारी कॉपी। आप इसको डायरेक्टली यहाँ से कर सकते हो, नहीं तो आप इसको डेटाबेस में जाके कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने इसको कर लिया है कॉपी एंड अब मैं आ जाऊँगा अपनी कॉन्फ़िग फाइल पे। इसके बाद आ जाऊँगा मैं स्क्रिप्ट में एंड कॉन्फ़िग डॉट लुआ। यहाँ पे आके अगर मैं सबसे नीचे स्क्रॉल करता हूँ, यहाँ पे मेरे को आ रहा है ऑप्शन सुपर यूज़र का, तो आपको यहाँ पे अपनी आईडी पेस्ट कर लेनी है एंड इसको यहाँ पे सेव कर लेना है। इसके बाद आपको बस इस स्क्रिप्ट को रीस्टार्ट करना है या फिर आपको एक बार server रीस्टार्ट करना है एंड यहाँ पे आप चेंजेस देख पाओगे। तो यहाँ पे मैं एक बार फिर से स्क्रिप्ट का नाम कॉपी कर लेता हूँ एंड then restart.
सो, अब अगर आप यहाँ पे देख सकते हो मेरे को काफ़ी सारे ऑप्शन आ रहे हैं इसको मूव करने का और डिलीट करने का। अच्छा टाइप कंफर्म, ओके, तो मैंने इसको कर दिया कंफर्म एंड यहाँ पे अब आप देख सकते हो मैं इसको मूव कर पा रहा हूँ। सो ये जो परमिशन आपको सबको नहीं देनी, आपको किसी एक को देनी है। फॉर एग्जांपल कोई इस एरिया का मैनेजर आप किसी को बना सकते हो एंड उसको ये सारी परमिशन दे सकते हो। सो यहाँ पे मैं इसको कहीं भी प्लेस कर लेता हूँ एक बार और कंफर्म कर दिया मैंने। एंड लास्ट चीज़ इसको डिलीट करने की, तो यहाँ पे मैं फिर से थर्ड आई से देखता हूँ एंड यहाँ पे लास्ट चीज़ डिलीट कंटेनर, मेरे को यहाँ पे लिखने कंफर्म और सबमिट। सो यहाँ पे ये डिलीट हो गया। सो दोस्तों यही था इस स्क्रिप्ट में। अगर आपको स्क्रिप्ट अच्छी लगी हो तो आप इसको जाके ज़रूर चेकआउट करना। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही एंड जाने से पहले make sure to check out Zap hosting, जहां आप होस्ट कर सकते हो अपना खुद का FiveM server इनके गेम server होस्टिंग में, या फिर आप बाय कर सकते हो VPS या फिर रूट server अगर आपको कोई एक बड़ा FiveM RP server है। एंड यहाँ पे आप मेरा प्रोमो कोड ज़रूर यूज़ करना because उसमें आपको रिन्यूअल के टाइम एक अच्छा खासा डिस्काउंट मिल जाएगा मेरी तरफ से। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।